Hi dudes, I am Ram Yadav. I am doing well and I hope you are also doing well. Today we are discussing about some important questions in science. जैसा कि फ्रेंड आपको पता है कि हमने थर्टीन पार्ट आपका अपलोड कर चुके हैं साइंस में और आज हम फोर्टीन में पार्ट्स लेके आ रहे हैं। आज हम इसमें बात करेंगे गति के तीनों नियमों से मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो बनते हैं और गुरुत्वाकर्षण के नियम से जो क्वेश्चन आएँगे मोस्ट इम्पोर्टेंट उन सभी क्वेश्चनों के बारे में हम बात करेंगे, जिससे कि आने वाले एग्जाम में हमें जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं लगभग एक या दो क्वेश्चन यहाँ से आपको मिलता ही है तो उन क्वेश्चनों के बारे में डिस्कस करेंगे। तो आप इस वीडियो को पूरी एंड तक वीडियो देखते रहें, जितने भी मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है वो सब आपको बता दिए जाएँगे। सो फ्रेंड्स, आप हमारे चैनल पर नए हैं, आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें एंड बेल आइकन दबा लें, जिससे कि आपको आने वाली लेटेस्ट अपडेट मिलती रहेगी। जैसा कि फ्रेंड आप लोगों को पता है सी टेट सीरीज हमारी चल रही थी और नाउ अभी यूपी टेट आने वाला है, तो हम उसके लिए हिंदी की वीडियो और इन्वायरमेंट और साइंस का रेगुलर हमारा चैनल पर वीडियो अपलोड किए जा रहे हैं, तो उनको आप देखते रहिए, जिससे कि आने वाले यूपी टेट 18 नवंबर को आपको अच्छे से मार्क्स गेट कर सकें और एक भावी टीचर बनने का सपना है सभी का वो साकार हो सके। सो गाइज, टाइम वेस्ट करते हुए ना चलते हैं अपनी नेक्स्ट फर्स्ट क्वेश्चन पर। सो क्वेश्चन हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है कि यदि पृथ्वी का व्यास वर्तमान व्यास का दुगना हो जाए परंतु इसका द्रव्यमान ना बदले, तब पृथ्वी की सतह पर किसी वस्तु के भार पर क्या प्रभाव होगा? तो क्या प्रभाव होगा? वन फोर्थ रह जाएगी, मतलब एक चौथाई रह जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो आपका है, यदि कोई व्यक्ति पृथ्वी की सतह से पृथ्वी की त्रिज्या के बराबर ऊंचाई पर चला जाए तो उसका क्या होगा? तो एक चौथाई रह जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी तल से नीचे पृथ्वी की त्रिज्या के बराबर गहराई पर चला जाए तो उसके भार में क्या परिवर्तन आएगा? तो उसका भार क्या हो जाएगा? शून्य हो जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है आपका, यदि दो पिंडों के बीच की दूरी दुगनी कर दी जाए तो उनके बीच लगने वाला गुरुत्वाकर्षण बल के मान पर क्या प्रभाव होगा? तो एक चौथाई रह जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक वस्तु का द्रव्यमान 10 किलोग्राम है, इसका भार क्या होगा? जबकि जी बराबर 10 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। सो गाइस, भार बराबर क्या होता है? एम जी होता है। एम जी का मान दे रखा है, जी का मान दे रखा है, आप मल्टीप्लाई करेंगे 10 मल्टीप्लाई 10 तो कितना हो जाएगा? 100 किलोग्राम भार हो जाएगा या 100 न्यूटन हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, न्यूटन के गति विषयक प्रथम नियम को किस नाम से जानते हैं? तो जड़त्व का नियम जानते हैं इस नाम को, गति का प्रथम नियम को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस बल की गणना कीजिए जो एक कार का वेग विराम अवस्था से 10 सेकंड में 30 मीटर पर सेकंड कर दे, कार का द्रव्यमान 1500 ग्राम है। तो ये है 4500 न्यूटन आंसर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दौड़ता हुआ व्यक्ति एकाएक ठोकर लगने पर आगे की ओर गिर पड़ता है, क्यों? तो पैर अचानक रुक जाता है, परंतु शरीर का ऊपरी हिस्सा अब भी जड़त्व के कारण गतिमान रहता है, इसलिए व्यक्ति सामने को गिर जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है लंबी कूद, लॉन्ग जंप का खिलाड़ी कूदने से पहले कुछ दूर दौड़ता है, क्यों? दौड़ने से गति के जड़त्व गुण का उसे लाभ मिलता है और वह दूर तक कूद पाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, वो है किसी निर्जीव वस्तु का वह कौन सा गुण है जो उसके विराम अथवा गति की स्थिति में परिवर्तन का विरोध करता है? तो वो जड़त्व का नियम करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाँच किलोग्राम तथा पच्चीस किलोग्राम के दो पिंड हैं, बताइए किस पिंड में अधिक जड़त्व होगा? तो 25 किलोग्राम के पिंड में अधिक जड़त्व होगा, मतलब जितना जो वेट का भारी होगा उसमें उतना ही ज़्यादा घनत्व होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रत्येक क्रिया के समान व विपरीत प्रतिक्रिया होती है, यह न्यूटन का गति विषयक कौन सा नियम है? तो ये तृतीय नियम है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपका है, सरल मशीन किसी व्यक्ति की सहायता के लिए किस प्रकार कर कार्य करती है? तो कम बल लगाकर अधिक मात्रा में काम करने में सहायक होती है। ये सारी सरल मशीनें सिर्फ तीनों प्रकार के जो उत्तोलन है, प्रथम, द्वितीय, तृतीय प्रकार के उत्तोलक हैं, वो सारे के सारे इसी में आते हैं। जैसे चिमटा है आपका, सरौता है, नींबू निचोड़ने वाली मशीन है, इस तरीके से काफ़ी एग्जाम्पल हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पदार्थ का संवेग व वेग के अनुपात में कौन सी राशि प्राप्त होती है? तो वो द्रव्यमान होती है। द्रव्यमान को इंग्लिश में मास भी बोलते हैं। अब क्वेश्चन बात करते हैं ग्रेविटेशनल फोर्स की, गुरुत्वाकर्षण बल की। तो क्वेश्चन पहला देखते हैं, किसी उपग्रह को ग्रह के परितः घुमाने हेतु अभिकेंद्र बल कहाँ से प्राप्त होता है? तो ग्रह के गुरुत्वाकर्षण बल से प्राप्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तारे किसका चक्कर लगाते हैं? तो अपनी मंदाकिनी का लगाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपका वो है, तुल्यकालिक उपग्रहों को कितनी ऊंचाई पर स्थापित किया जाता है? तो छत्तीस हजार किलोमीटर पे। ये क्वेश्चन आपका आईएएस और यूपीएससी में पूछा जा चुका है, पीसीएस वाले एग्जाम में, तो बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है आपका यूपी टेट सी टेट के लिए भी, तो इस क्वेश्चन को थोड़ा ध्यान से देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्रहों व उपग्रहों के मार्ग को क्या कहा जाता है? तो ट्रेजेक्टरी कहा जाता है। ये क्वेश्चन भी काफी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि किसी वस्तु को पृथ्वी से चंद्रमा पर ले जाएँ तो उसके भार व द्रव्यमान में क्या परिवर्तन होगा? तो उसका भार बदल जाता है, परंतु द्रव्यमान उतना ही रहता है। अब चेंज क्यों होता है? भार बराबर होता है एम जी तो उसमें भार में एम जी जी का मान भी जुड़ा होता है तो उससे वजह से उसका मान बदल चेंजफुल रह जाता है, द्रव्यमान जो कहते रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक जी की इकाई क्या है? तो वो न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति किलोग्राम स्क्वायर होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है वो आपका है, चंद्रमा पर वायुमंडल क्यों नहीं होता है? तो वहाँ गैस के अणुओं का वेग पलायन वेग से अधिक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जी सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक का मान कितना होता है? तो six point six seven ten to the power nineteen newton metre प्रति स्क्वायर। यहाँ पर थोड़ा सा मिस्टेक है तो टेन टू द पावर नाइनटीन होता है। सो फ्रेंड, इस तरीके के हम मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस लेके आते रहते हैं और यदि आपको हमारा पीडीएफ या हैंड रिटन मटेरियल चाहिए तो आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम ग्रुप से ज्वाइन कर सकते हैं। इसका जो लिंक दे रखा है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे दे रखा है, वहाँ से जाके आप हमारे व्हाट्सएप टेलीग्राम से जुड़ सकते हैं, जिससे कि आपको मटेरियल, स्टडी मटेरियल प्रोवाइड किया जा सके। और आप हमारे चैनल पर नए हैं, आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा लें, जिससे कि आने वाली लेटेस्ट अपडेट आपको मिलती रहे। जैसा कि फ्रेंड आपको साइंस सीरीज और पर्यावरण सीरीज चली रही है हमारे इस पर चैनल पर, तो आप कंटिन्यू बने रहें और आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करें और जितने भी आपके साथी या रिलेटिव यूपी टेट या सी टेट देने जा रहे हैं तो उन सभी को ये वीडियो शेयर करते रहें, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में व्यक्तियों को लाभ हो सके। सो गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।